जय Shri Radhe Krishna friend, free online cooking class में आप सभी का स्वागत है। आज हम एक नया कोर्स शुरू करने जा रहे हैं, उसका नाम है वेफल BELGIUM. इस कोर्स में हम अलग अलग तरीके के वेफल्स बनाने आपको सिखाने जा रहे हैं। फ्रेंड, वेफल्स सीखने से पहले आपको वेफल्स के अंदर की जो फीलिंग करते हैं वह आपको सीखनी होगी। फ्रेंड, वेफल्स के अंदर की फीलिंग भी अलग अलग तरीके से बनाई जाती है। इस फीलिंग का नाम है chocolate sauce. Chocolate sauce three type की होती है, जिसे हम आपको सिखाने जा रहे हैं। हमारी इस वीडियो को ज़रूर देखें कि वेफल्स के लिए CHOCOLATE SAUCE कैसे बनाई जाती है। तभी आपको हमारी अगली वीडियो जिसमें वेफल्स बनाने और उसमें कैसे फिलिंग की जाती है सीखनी आएगी। आइए शुरू करते हैं वेफल्स के अंदर की फिलिंग यानी कि CHOCOLATE SAUCE कैसे बनाई जाती है। फ्रेंड, चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए इस तरह का एक पैन या भिगोना ले लें। इस पैन में आधे से भी कम पानी डालें। पानी में बॉईल आने के बाद एक इस तरह का बड़ा सा बाउल रखें। गैस की फ्लेम लो कर दें और अपनी चॉकलेट को इस बाउल के अंदर रखें। चॉकलेट बड़े बड़े पीसीज में नहीं रखनी है, चॉकलेट आपको चॉप्ड करके रखनी डालनी है। चॉकलेट को चॉप्ड करने से चॉकलेट अच्छे तरीके से मेल्ट होती है और जल्दी मेल्ट होती है। आपको अपनी गैस की फ्लेम हाई नहीं रखनी है। हाई फ्लेम रखने से साइड की चॉकलेट जो होती है वो जलनी स्टार्ट हो जाती है, जो आपकी CHOCOLATE SAUCE के टेस्ट को ख़राब कर देगी। अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप इस तरह से अपनी चॉकलेट मेल्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब मैं माइक्रोवेव में चॉकलेट कैसे मेल्ट करते हैं बताने जा रही हूँ। एक माइक्रोवेव से बाउल ले लें। इस बाउल में हमने CHOCOLATE SAUCE बनाने के लिए 150 ग्राम मोर्डे कंपनी की वाइट चॉकलेट ली है। आप कोई भी कंपनी की चॉकलेट ले सकते हैं। इस चॉकलेट को आपको इस तरह से चॉप्ड करना है। ये आपके कप मेजरमेंट के हिसाब से एक कप चॉप्ड चॉकलेट रहेगी। फ्रेंड्स, माइक्रोवेव में जिस फंक्शन से आप अपनी डिश गर्म करते हैं उसी तरीके से आपको यह चॉप्ड चॉकलेट 30 सेकंड के लिए गर्म करनी है। यह देखिए फ्रेंड, हमने अपनी चॉकलेट को 30 सेकंड के लिए गर्म करने के लिए रखा था, लेकिन यह अभी पूरी तरह से हमारी चॉकलेट मेल्ट नहीं हुई है। हमें फिर से 30 सेकंड के लिए चॉकलेट को गर्म करने के लिए रखना है। ये देखिए हमारी चॉकलेट मेल्ट हो गई है। आपको भी 2 से 3 बार मौसम के अकॉर्डिंग माइक्रोवेव में 30-30 सेकंड का टाइम सेट करके अपनी चॉकलेट मेल्ट करनी है। अब हमें इसमें अमूल क्रीम मिलानी है। फ्रेंड, मार्केट में अमूल क्रीम का इस तरह का बॉक्स मिलता है। इसमें से 2 टेबल स्पून क्रीम आपको अपनी चॉकलेट में मिलानी है। फ्रेंड, अमूल क्रीम की जगह आप अपने घर की मलाई भी मिला सकते हैं। घर की मलाई मिलाने का मेथड भी मैं आपको बताऊंगी कि घर की मलाई मिलाने से CHOCOLATE SAUCE कैसे बनाई जा सकती है। इस तरह से 2 टेबल स्पून अमूल क्रीम आपको अपनी चॉकलेट में मिलानी है।
अब हमें चॉकलेट और क्रीम को आपस में मिक्स करना है। इस बात का अवश्य ध्यान रखें कि आपकी मेल्ट की हुई चॉकलेट और क्रीम या मलाई रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए। अगर आपकी चॉकलेट गर्म रह जाती है और आपने उसमें क्रीम मिला दी है तो आपकी CHOCOLATE SAUCE में ऑयल अलग हो जाए। आप यह नहीं समझिएगा कि हमारी CHOCOLATE SAUCE ख़राब हो गई है। आप उसे 20 से 25 मिनट के लिए फ्रिज के नीचे वाले पोर्शन में रख दीजिए। ये देखिए, मैं चॉकलेट अलग हो गई है, ऑयल अलग दिखाई दे रहा है। मैं इसको 20 से 25 मिनट के लिए फ्रिज में रख देती हूँ सेट होने के लिए। ये देखिए फ्रेंड, मुझे 20 से 25 मिनट हो गए हैं फ्रिज में रखे हुए। ये मैं चॉकलेट अब इसको मैं इसको विस्क से अच्छी तरह से मिक्स करूँगी, ये स्मूथ हो जाएगी। इसको आपको विस्क से अच्छी तरह से खूब देर तक मिक्स करना है, जिससे इसमें स्मूथ टेक्सचर आ जाए। ये देखिए फ्रेंड, हमारी चॉकलेट और ऑयल जो अलग अलग हो गए थे वो आपस में मिक्स हो गए हैं। अगर आपके साथ इस तरह से हो जाता है तो आपको भी इस तरह से करना है। 20 से 25 मिनट के लिए उसको फ्रिज में रखना है, इससे आपकी CHOCOLATE SAUCE सेट हो जाएगी।
पाँच से दस मिनट तक विस्क करने से इसमें स्मूथ टेक्सचर आ जाता है। ये देखिए फ्रेंड, इसमें स्मूथ टेक्सचर आ गया है।
फ्रेंड्स, वेफल्स में फिलिंग करने के लिए हमारी वाइट CHOCOLATE SAUCE बनकर तैयार हो गई है। आप इस तरह से अपनी वाइट CHOCOLATE SAUCE घर पर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब हम डार्क CHOCOLATE SAUCE बनाएंगे। उसके लिए हमने एक माइक्रोवेव सेफ बाउल ले लिया है और उसमें हमने 150 ग्राम डार्क चॉकलेट ली है। ये हमने मोडे कंपनी की ली है, आप कोई भी कंपनी की चॉकलेट ले सकते हैं। फ्रेंड्स, ये हमने 150 ग्राम डार्क चॉकलेट ली है। चॉप्ड करने के बाद कप मेजरमेंट के हिसाब से ये वन कप चॉकलेट रहेगी। आप जब भी चॉकलेट लें मेल्ट करने के लिए चॉकलेट को चॉप्ड ज़रूर कर लें, चाहे आप डबल बॉयलर में कर रहे हैं या माइक्रोवेव में कर रहे हैं, इससे ये जल्दी और आसानी से मेल्ट हो जाती है। अब हमें डार्क चॉकलेट भी उसी तरह से मेल्ट करनी है जिस तरह से हमने वाइट चॉकलेट मेल्ट की थी।
फ्रेंड्स, गर्मी हो या सर्दी हो, आपको अपने माइक्रोवेव में तीस तीस सेकंड का टाइम सेट करके चॉकलेट मेल्ट करनी है।
फ्रेंड्स, अगर आप सर्दी में चॉकलेट मेल्ट कर रहे हैं तो ये चार से पाँच बार में टाइम सेट करने के बाद चॉकलेट मेल्ट हो जाती है। अगर आप गर्मी में चॉकलेट मेल्ट कर रहे हैं तो ये दो से तीन बार में टाइम सेट करके चॉकलेट मेल्ट हो जाती है। अब मैं अपनी चॉकलेट को तीस सेकंड के लिए माइक्रोवेव में रख रही हूँ। ये देखिए, तीस सेकंड माइक्रोवेव में रखने के बाद हमारी चॉकलेट इस तरह से हो गई है। अभी हमारी ये चॉकलेट पूरी तरह से मेल्ट नहीं हुई है। हम इसको दोबारा से तीस सेकंड के लिए रखेंगे और अपनी चॉकलेट को मेल्ट करेंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, गर्मी होने के कारण हमारी चॉकलेट तीस सेकंड का टाइम और भरने के बाद हमारी चॉकलेट अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है। सर्दी में ये तीन से चार बार में मेल्ट हो जाती है। अब इस मेल्ट करी हुई चॉकलेट में अपनी ये अमूल क्रीम या मलाई मिला लें। ये हमने साठ ग्राम अमूल क्रीम ली है। कप मेजरमेंट के हिसाब से one third cup Amul cream है। चॉकलेट और क्रीम को आपस में मिक्स कर लें। यह अवश्य ध्यान रखें कि आपकी मेल्ट की हुई चॉकलेट रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए। जो आप इसमें क्रीम या मलाई मिला रहे हैं, वो भी रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। आपकी परफेक्ट CHOCOLATE SAUCE बनकर तभी तैयार होगी जब आपके सभी इंग्रेडिएंट रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए। ये देखिए फ्रेंड, हमारी CHOCOLATE SAUCE बनकर तैयार हो गई है। आप इस CHOCOLATE SAUCE को इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं। इसको आप वेफल्स के ऊपर या आइसक्रीम के ऊपर डालकर भी सर्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हम अपने वेफल्स की फिलिंग करने के लिए CHOCOLATE SAUCE बना रहे हैं। इसके लिए हमें इसे ठीक करना होगा। अगर आपके यहाँ का मौसम ठंडा है तो इसे आप एक रात के लिए बाहर सेट होने के लिए रख दें। अगर गर्मी है तो आप इसको एक रात के लिए फ्रिज में रख दें। इसमें थिकनेस आ जाएगी और हमारे वेफल्स के लिए फिलिंग करने के लिए ये CHOCOLATE SAUCE तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, अब हम मिल्क चॉकलेट की सॉस बनाएंगे। इसके लिए हमने ये 150 ग्राम चॉकलेट ली है। इसको हमने चॉप्ड कर लिया है। ये चॉप्ड करके कप मेजरमेंट के हिसाब से एक कप चॉकलेट रहेगी। फ्रेंड्स, ये हमने मोडे कंपनी की ही चॉकलेट ली है। आप कोई सी भी कंपनी की ले सकते हैं। आपको इस तरह से बारीक चॉप करना है। फिर हम इसको हम माइक्रोवेव में रखेंगे तीस सेकंड के लिए। ये देखिए फ्रेंड, इसको हमने तीस सेकंड के लिए माइक्रोवेव में रखा था। ये इस तरह से हो गई है। अभी हमारी पूरी तरह से मेल्ट नहीं हुई है। हम इसको तीस सेकंड के लिए फिर से रखेंगे। ये देखिए फ्रेंड, इसको हमने तीस सेकंड के लिए फिर से माइक्रोवेव में रखा था। ये इस तरह से मेल्ट हो गई है हमारी चॉकलेट। फ्रेंड्स, अगर आपकी चॉकलेट में हल्के हल्के लम्स रह जाते हैं तो आपको करना क्या है, या तो विस्क की सहायता से या स्पैटुला से पाँच से दस मिनट तक चलाते रहिए। इससे हमारी चॉकलेट स्मूथ बन जाएगी। ये देखिए फ्रेंड, अगर आप अमूल क्रीम की जगह मलाई यूज करना चाहते हैं तो इसके लिए आप ये भिगोने में अपने दूध की मलाई निकाल लीजिए। और इसको इस तरह से चॉकलेट में नहीं मिलाना है, इसमें हमें स्मूथ टेक्सचर लाना पड़ेगा जैसे क्रीम में होता है। फ्रेंड्स, आपको अपने घर की मलाई ताज़ी लेनी है, ये एक दो दिन रखी नहीं होनी चाहिए, ये रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए। फ्रेंड, एक बाउल ले लीजिए और उस पर इस तरह की स्टील की छन्नी रख लीजिए। अब स्टील की छन्नी में हम अपने घर की मलाई डालेंगे। इस तरह से डालनी है घर की मलाई चम्मच से।
अब हम इसको स्पैटुला की सहायता से छन्नी में इस तरह से करेंगे, जिससे ये सारी मलाई नीचे को स्मूथ टेक्सचर में होकर निकले। ये देखिए फ्रेंड, हमने जो मलाई ली थी वो सारी हमने स्पैटुला से छन्नी की सहायता से सारी मलाई बाउल में कर ली है। ये देखिए फ्रेंड, हमारी मलाई में स्मूथ टेक्सचर आ गया है, पर ये अभी गाढ़ी है, इसमें हम थोड़ा सा दूध मिलाएंगे। ये देखिए, ये हमने दूध लिया है, थोड़ा थोड़ा करके मिला डालेंगे इसमें और इसको मिक्स करेंगे। हमें अपनी मलाई ज़्यादा टाइट नहीं रखनी है, थोड़ी सी लूज रखनी है, जैसे क्रीम का टेक्सचर होता है इस तरह की रखनी है। हम थोड़ा सा और दूध लेंगे और इसमें डालेंगे और इसको अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इसमें बिल्कुल अमूल क्रीम की जगह इसका टेक्सचर आ गया है। इस तरह से आपको घर की मलाई यूज करनी है। फ्रेंड्स, हमने जो मिल्क चॉकलेट मेल्ट करी थी, अब उसमें हम अपनी घर की मलाई मिलाएंगे। ये हमने वन थर्ड कप मलाई ली है, ये हमारी वेट में साठ ग्राम है। अब इसको हम इसमें मिक्स कर लेंगे। आप इस तरह से अमूल क्रीम की जगह घर की मलाई मिला सकते हैं। ये देखिए, हमारी मिल्क CHOCOLATE SAUCE बनकर तैयार हो गई है। आप अपनी CHOCOLATE SAUCE को इस तरह से भी यूज कर सकते हैं आइसक्रीम में या वेफल्स के ऊपर डालने के लिए, पर ये हमने वेफल्स की फिलिंग के लिए बनाई है, तो हम इसमें थिकनेस करने के लिए एक रात के लिए सेट होने के लिए रखेंगे। आप हमारी इन तीनों में से कोई सी भी CHOCOLATE SAUCE बना सकते हैं और वेफल्स में फिलिंग कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मुझे अपनी CHOCOLATE SAUCE में हल्के हल्के लम्प्स दिखाई दे रहे हैं। मैं इसको विस्क की सहायता से अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी, इससे इसके लम्प्स ख़त्म हो जाएंगे। इस तरह से मिक्स करना है आपको। फ्रेंड्स, अगर आप अपने CHOCOLATE SAUCE को बनाकर फ्रिज में रखते हैं तो ये दस से पंद्रह दिन चल जाती है। अगर आप इसको फ्रीजर में रखते हैं तो ये आप एक से दो महीने तक आराम से चला सकते हैं। ये ख़राब नहीं होती है जल्दी। CHOCOLATE SAUCE को पहले से बनाकर रखने से ये फ़ायदा होता है कि आप कभी भी वेफल्स बनाकर उसमें फिलिंग कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, हमारी इससे अगली वीडियो आप ज़रूर देखिएगा कि उसमें हमने वेफल्स किस तरह से बनाए हैं और उसके अंदर फिलिंग कैसे की है।
ये देखिए, लगातार विक्स से चलाने से हमारे इसमें CHOCOLATE SAUCE में स्मूथ टेक्सचर आ गया है। अभी अभी काफ़ी लूज है, हम इसको एक रात के लिए सेट होने के लिए रखेंगे, फिर हमारी वेफल में फिलिंग करने के लिए तैयार हो जाएगी।
फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्सों को हमारी वीडियो शेयर ज़रूर ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इससे हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहेगा। जय श्री राधे कृष्णा फ्रेंड्स।